नमस्कार साथियों, महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी science की बात करेंगे आज, जिसमें मैं लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ पार्ट पैंतालीस। तो शुरू करते हैं बिना टाइम गवाए। सबसे पहले प्रश्न आता है, एलएसडी गांजा मैरुनिजुएना क्या है? तो ये है हेल्यूसिनोजम, बहुत इंपॉर्टेंट। रोग से भय कहलाता है, तो रोग से जो भय है वो पैथोफोबिया कहलाता है। मॉर्फिन प्राप्त किया जाता है, तो मॉर्फिन जो है वो पेपेवर सोमनीफेरम से प्राप्त किया जाता है, ठीक है, अफीम जिसका वैज्ञानिक नाम है पेपेवर सोमनीफेरम। धमनियों में कोलेस्ट्रॉल जमा होना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है आर्टियोस्क्लेरोसिस, ठीक है। पार्किंसन रोगी में प्रभावित होने वाला न्यूट्रो, ठीक है, न्यूट्रोट्रोमीटर जो है वो क्या है? तो वो होता है डोपामीन। वह धातु जो कमरे के ताप पर द्रव रूप में पाई जाती है तो वह है पारा। साबुन का जलीय विलयन है तो यह होता है कोलाइड। वायु में दो प्रमुख घटक कौन कौन से हैं? तो वह है ऑक्सीजन व नाइट्रोजन। दो घुलनशील द्रवों का पृथक करने की विधि तो वह है आसवन विधि। दूध से क्रीम पृथक करने की विधि क्या है? तो वह है अपकेंद्रण। समुद्री जल से नमक प्राप्त करने की सहायक विधि है तो वो होती है वाष्पीकरण। टिंडल प्रभाव प्रदर्शित करने वाला विलयन है तो वो होता है कोलाइडल। दो घुलनशील द्रवों को पृथक करने की विधि है तो वो है की पृथक्करण। शुद्ध कॉपर प्राप्त करने की विधि है तो शुद्ध कॉपर जो है वो क्रिस्टलीकरण से प्राप्त किया जाता है। वायु के घटकों को पृथक किया जा सकता है तो वो क्या जाता है प्रभाजी आसवन द्वारा। ठोस पदार्थों को शुद्ध करने की विधि है तो वह है क्रिस्टलीकरण। दो घुलनशील द्रवों को पृथक करने की सर्वाधिक उपयुक्त विधि है तो वह है कीप पृथक्करण। दो घुलनशील द्रवों के क्वथनांक में 25 किलोमीटर कम का अंतर है, उन्हें पृथक करेंगे तो वो करेंगे प्रभाजी आसवन द्वारा। वायु के विभिन्न घटक निम्न प्रकरण द्वारा अलग किए जाते हैं तो वो क्या जाते हैं प्रभाजी आसवन विधि द्वारा। रक्त से नशीले पदार्थ को पृथक करने की विधि क्या है? तो वो है क्रोमेटोग्राफी। यह युक्ति जो किसी चालक के सिरों पर विभवांतर बनाए रखने में सहायता करती है तो वह है बैटरी। छः वाट बैटरी से गुजरने वाले एक कूलोम को कितनी ऊर्जा दी जाएगी? तो वो दी जाएगी दो जूल। किसी परिपथ में समान प्रतिरोध रखते हुए विभवांतर का मान आधा करने पर धारा प्राप्त होती है तो वो होगी आधी। विद्युत धारा द्वारा प्रदत्त ऊर्जा की दर का निर्धारण किया जाता है तो वो किया जाता है विद्युत शक्ति से। वोल्टमीटर को विद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के मध्य विभवांतर मापने के लिए संयोजित करते हैं तो वो करते हैं समांतर क्रम में। विद्युत लैंपों के तंतुओं के निर्माण में प्रायः उपयोग करते हैं तो ये किया जाता है टंगस्टन का। अमीटर का प्रतिरोध होता है तो अमीटर का जो प्रतिरोध है वो शून्य होता है।
किस संयोजन में तुल्य प्रतिरोध का मान अधिकतम होगा? तो ये होगा श्रेणी क्रम में। ओम मीटर का मात्रक है तो वह है प्रतिरोधकता का। विभिन्न मान के प्रतिरोध तारों को श्रेणी क्रम में जोड़कर उन्हें विद्युत स्रोत के संबंध करने का प्रत्येक प्रतिरोध में होता है तो उसमें आएगा धारा समान बहती है लेकिन प्रत्येक का विभवांतर भिन्न भिन्न होता है। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न होती थी दोस्तों। पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।